Assalamu alaikum. In this video, I'm gonna teach you semiconductor material, its types, doping and its types. Semiconductor material ऐसा मटेरियल है जो कि कंडक्टर और इंसुलेटर दोनों की तरफ से एक्ट कर सकता है, ठीक है। ऐसा मटेरियल जिसकी कंडक्टिविटी कंडक्टर और इंसुलेटर के दरमियान में होगी। सिलिकॉन, जर्मेनियम और कार्बन इसकी एग्जांपल्स है, लेकिन सिलिकॉन मोस्ट कॉमनली यूज्ड है क्योंकि ये मोस्ट वाइडली और चीपली अवेलेबल है। Semiconductor मटेरियल जो है ये एटॉमिक टेबल के फोर्थ ग्रुप से बिलोंग करते हैं और ये टेट्रावेलेंट है। इनकी वैलेंसी जो है वो फोर है, वो इसलिए क्योंकि इनकी आउटर मोस्ट शेल में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। वो कैसे हैं मैं भी बताती हूँ आपको। मैंने सिलिकॉन और जर्मेनियम को लिया, आप देखो देख सकते हो कि इनके जो आउटर मोस्ट शेल में फोर फोर इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, ठीक है। मैंने सर्कल किया हुआ है फोर फोर, तो इसकी वैलेंसी क्या हो गई फोर। दोनों की आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं फोर। जो Semiconductor मटेरियल होते हैं उनके जो वैलेंसी होती है वो चार होती है। तो हमने यहाँ पे लिए सिलिकॉन, ये जो चार डंडे लगे हुए हैं इसका मतलब ये है कि इनके चार वैलेंस शेल में, मतलब आउटर मोस्ट शेल में इनके जो है वो चार इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। अब ये चार पांच Semiconductor है जो हमने जुड़े हुए हैं, मतलब एक Semiconductor की हर साइड पे Semiconductor लगेगा और ये सारे मिलके बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड बनेगा और ये फॉर्म इसकी होगी प्योरेस्ट फॉर्म। तो इसे हम कहते हैं इंट्रिंसिक Semiconductor. जो प्योरेस्ट फॉर्म होगी Semiconductor की वो होगी इंट्रिंसिक, और जो इम्प्योर फॉर्म होगी वो होगी एक्सट्रिंसिक। और वो कैसे बनेगी वो हम देखते हैं। वो बनेगी Doping से। Mixing of impurities in pure form of semiconductor is called doping. Doping ये कहलाती है। अब ये जो इम्प्योरिटी की एडिशन करते हैं, मतलब Doping करते हैं, ये हम थर्ड या फिफ्थ ग्रुप से करते हैं एटॉमिक टेबल के। थर्ड और फिफ्थ ही क्यों? क्योंकि थर्ड और फिफ्थ जो है इनका स्ट्रक्चर फोर्थ ग्रुप से मिलता जुलता है, तो हमें ऐसे जो है ग्रुप्स उनके साथ Doping करनी है, मिलावट करनी है जिनका स्ट्रक्चर मिलता जुलता हो, ताकि हम एक्चुअल जो स्ट्रक्चर है उसे लूज़ ना करें। यहाँ Doping की एग्जांपल दी है कि let's suppose हमारे पास वन एटम है, ठीक है, इम्प्योरिटी का, तो हम ten raise to power five intrinsic semiconductor, मतलब ज़्यादा इंट्रिंसिक Semiconductor यानी कि प्योर फॉर्म, और थोड़ी सी उसमें करेंगे मिलावट एक्सट्रिंसिक Semiconductor यानी कि जो अनप्योर फॉर्म होगी, जो डूप्ड फॉर्म होगी Semiconductor की, और वो भी इसलिए ताकि एक्चुअल स्ट्रक्चर ख़राब ना हो। अब अगर हम Doping करते हैं थर्ड ग्रुप से यानी कि ट्राइवेलेंट से, तो वो Doping कहलाएगी Acceptor Doping. और Acceptor Doping वो इसलिए कहलाएगी क्योंकि जो हमारे पास Semiconductor मटेरियल बनेगा ना वो इस कैपेबल होगा कि वो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सके, अपने अंदर एक्सेप्ट कर सके, इसलिए हम कहेंगे Acceptor Doping. इन्हें हम कहेंगे पी टाइप। अगर हम Doping करते हैं फिफ्थ ग्रुप से यानी कि पेंटावेलेंट से, तो जो Doping होगी वो कहलाएगी Donor Doping, क्योंकि इसमें जो Semiconductor बनेगा वो इस कैपेबल होगा कि वो अपना एक जो इलेक्ट्रॉन है उसे डोनेट कर सके, दे सके, निकाल सके, और इनको कहते हैं N type semiconductor. Donor doping को हम एन टाइप इसलिए कहते हैं क्योंकि जब एक एलिमेंट जो है वो इस कैपेबल होता है कि वो डोनेट कर सके, तो उस पर आ जाता है नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव चार्ज के लिए हम इसे कहते हैं एन टाइप। सिलिकॉन है प्योर फॉर्म, उसके अंदर हमने फॉस्फोरस की क्वांटिटी ऐड की है। जब हमने इसको ऐड किया तो हमारे पास एक मतलब जो बॉन्ड है वो खाली बच गया, मतलब कि एक फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद है। इसका मतलब ये है कि फॉस्फोरस जो है अब वो ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। तो ये Doping कौन सी हो गई? Donor Doping हो गई। Acceptor Doping पी टाइप क्यों होती है? क्योंकि जब एक एलिमेंट इस कैपेबल होता है कि वो एक्सेप्ट कर सकता है तो उसके ऊपर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, इसलिए होता है पी टाइप। सिलिकॉन है प्योर फॉर्म Semiconductor, उसमें हमने थर्ड ग्रुप से एलिमेंट इम्प्योरिटी ऐड की है एल्यूमिनियम, और जब हमने इसको ऐड किया तो हमारे पास एक ऐसी कंडीशन आ गई जिसमें एक होल मौजूद है, मतलब कि एक ऐसी टेंडेंसी है कि यहाँ पर जो एलिमेंट है वो एक्सेप्ट कर सकता है इलेक्ट्रॉन को, एक होल मौजूद है। Deficiency of electron is called hole, ये भी आपको क्लियर हो गया होल की डेफिनेशन। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया जा सकता है, तो ये हो गई Acceptor Doping। वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको अच्छे से इसकी समझ आ सके। उम्मीद है आपको समझ आ जाएगी। मेरे साथ आप ट्यून रहिएगा, मैं पूरी एक प्लेलिस्ट लेके आऊँगी बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स पर। तब तक के लिए अपना बहुत आप ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।